लगातार कंप्यूटर स्क्रीन की तरफ देखते रहना या दिन भर मोबाइल पर रहने से आँखों पर बहुत बुरा असर पड़ता है। वो लोग जो IT sector में हैं उनकी तो चलो मजबूरी है कि उन्हें दिन भर कंप्यूटर पर काम करना पड़ता है, लेकिन बाकी सभी लोग भी सुबह उठते ही जो पहला काम करते हैं वो है अपने मोबाइल फ़ोन को चेक करना। बहुत गलत असर पड़ता है इसका आँखों पर। इसीलिए आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ कुछ सरल से अभ्यास जो ना सिर्फ आपकी आँखों को रिलैक्स करेंगे बल्कि आँखों की जो मसल्स हैं उन्हें एकदम स्ट्रॉन्ग बना देंगे। ये अभ्यास करने से आपकी आँखों की तरफ खून का दौरा बढ़ेगा, ज़्यादा पोषण पहुंचेगा, वहाँ पर जितने भी टॉक्सिन्स जमा हैं वो निकल जाएंगे। आँखों की जो परेशानियां हैं, आंखें लाल हो जाती हैं या आंखों में सूखापन आ जाता है या ज़्यादा पानी आता है, इन समस्याओं से आपको छुटकारा मिलेगा। और वीडियो के अंत में मैं आपके साथ शेयर करूंगी तीन बहुत ही पावरफुल टिप्स जो आपको अपनी आंखों का ख्याल रखने में मदद करेंगे। तो चलिए हम शुरुआत करते हैं। शुरू करने से पहले एक चीज़ कि आपके हाथ एकदम साफ होने चाहिए, क्योंकि आंखें जो है ना वो बहुत डेलिकेट एरिया है, तो किसी तरह का इन्फेक्शन ना हो जाए अगर आपके हाथ गंदे हैं तो। सबसे पहले आपको पामिंग करनी है, यानी हथेलियों को आपस में मसलकर अपनी आंखों पर रखना। ये तो आपकी आंखों के लिए एक वरदान है। जब हथेलियों में गर्माहट आ जाए, अपनी आंखों पर ऐसे कप सा बनाकर हाथों को रख लें। महसूस करें हथेलियों की गर्माहट को। फिर से करेंगे, ये तो आप चाहे जब कर सकते हैं। ये बहुत रिलैक्सिंग होता है। जब आप पामिंग करते हैं तो इस गर्माहट से आपकी आंखों की हीलिंग होती है, आंखों की जो मसल्स हैं वो रिलैक्स हो जाती हैं। फिर से महसूस करें गर्माहट को। आंखों को दबाना नहीं है। तो तीन बार हम ये कम से कम करेंगे। और अगर आप कंप्यूटर पर काम करते हैं तो बीच-बीच में रुककर ये करते रहें। खून का दौरा बढ़ता है, ज़्यादा से ज़्यादा पोषण वहाँ पर पहुँचता है। दूसरा अभ्यास जो आपको करना है वो है आपके जो ये हथेलियों का ये वाला पार्ट है, इससे आंखों के दोनों तरफ, आंखों को नहीं दबाना है, आंखों के दोनों साइड में इस तरह से आपको सर्कुलर मोशन में अपने हाथों को घुमाना है।
समझ पा रहे हैं? आँखों को प्रेस नहीं करना है, इस पोर्शन को यहाँ रखना है आँखों के साइड में, कॉर्नर्स पे, और इस तरह से घुमाना है। एकदम से आप रिलैक्स फील करेंगे और आँखों में जो है ना एक अलग सी एनर्जी सी फील होगी। ये तो आप सुबह उठते ही कर लें, जैसे छोटे छोटे बच्चे होते हैं ना, सुबह उठते ही आंखों को मसलते हैं। आंखों को नहीं मसलना है, कॉर्नर्स पर इस तरह से हल्के हाथों से सर्कुलर मोशन करना है। अगला अभ्यास आपको करना है, ये जो अपनी कनपट्टी है यहाँ पर ये दो फिंगर रखेंगे और हल्के हल्के हाथों से क्लॉकवाइज और एंटी क्लॉकवाइज इस तरह से आपको मालिश करनी है। कनपटियों पर इस तरह से मालिश करने से आंखों के आसपास ब्लड का सर्कुलेशन बढ़ता है। जो नर्व्स आपके ब्रेन तक जाती हैं, ऑप्टिक नर्व्स जो होती हैं, उन्हें ये स्टिमुलेट करता है। क्लॉकवाइज कर लें, फिर एंटी क्लॉकवाइज कर लें, बिल्कुल हल्के हल्के हाथों से। और इस वक्त आप चाहें तो आंखें बंद करके लंबी गहरी सांसें लेते रहें। बहुत बढ़िया, अच्छा लग रहा है, रिलैक्स फील कर रहे हैं। अगला अभ्यास करते हैं। इन्हीं दो फिंगर्स को अपने आईब्रोज जहाँ पर शुरू होती हैं वहाँ रखेंगे और धीरे धीरे इस तरह से प्रेस करते हुए कॉर्नर तक लाना है। आठ दस बार आप हर प्रैक्टिस को कर सकते हैं। लंबी लंबी गहरी गहरी सांसें लेते रहें। ये बहुत इफ़ेक्टिव हैं सारे अभ्यास। करते करते आप एकदम रिलैक्स फील करेंगे। आँखों की मसल्स पर इनका बहुत अच्छा असर आता है। आँखों के आसपास का जो एरिया है ना, वहाँ पर ज़्यादा से ज़्यादा ब्लड का फ्लो होगा, ज़्यादा न्यूट्रिएंट्स पहुँचेंगे, ज़्यादा से ज़्यादा विटामिन्स और जो भी पोषक तत्व हैं वो आपकी आँखों तक पहुँचेंगे और मसल्स को पोषण देंगे। बहुत बढ़िया। गहरी सांसें लेते हुए जब आप ये अभ्यास करते हैं, बहुत अमेजिंग रिजल्ट्स हैं। अब नेक्स्ट आपको क्या करना है, ये जो यहाँ पर जो हड्डी है, फील करें यहाँ पर आईब्रो के नीचे जो हड्डी है, इसे आपको अपने अंगूठे से इस तरह से गोल गोल सर्कुलर मोशन में प्रेशर देना है। कैसे, एक हाथ से करके बताती हूँ मैं आपको। ये जो हड्डी है यहाँ पर आप अपने अंगूठे को रखें और इस तरह से आंखों को नहीं दबाना है, है ना। तो ये दोनों हाथों से आप इसे हल्के हल्के हाथों से सर्कुलर मोशन देंगे, शुरुआती छोर से लेकर एंड तक। आईब्रो जहाँ ख़त्म हो रही है वहाँ पर इस तरह से गोल गोल मोशन करते हुए आपको जाना है। ये बहुत ही बढ़िया एक्यूप्रेशर पॉइंट है आपकी आई मसल्स के लिए। फील द रिलैक्सेशन, आँखों में आ रहे रिलैक्सेशन को महसूस करें। अगले अभ्यास में आपको ये जो नाक है इसका सबसे ऊपर वाला पार्ट, यहाँ पर उंगली से प्रेशर देते हुए गोल गोल घुमाना है। यहाँ पर हमारी वो ग्लैंड्स होती हैं जो आँखों में आंसू बनाती हैं, यानी टीयर ग्लैंड्स। तो नाक का ये जो सबसे ऊपर वाला जो ये है ना ब्रिज, यहाँ पर आपको हल्का हल्का दबाव देते हुए गोल घुमाना है उंगलियों को, आंखों को नहीं टच करना है, ठीक है ना। हमारी उंगलियां नाक के ऊपर रहेंगी और इसे आपको एक्टिवेट करना है टीयर ग्लैंड्स को। तो अगर आपको आंखों में ज़्यादा पानी आता है या ड्राई आइज़ की समस्या है वो ठीक हो जाएगी, टीयर ग्लैंड्स एकदम क्लीन हो जाएंगी आपकी। इसके बाद यहाँ से आप अपनी उंगलियों को नीचे तक लाएं, नाक तक प्रेशर देते हुए। यहाँ से लिया और नीचे लाए। ये आपके साइनसेस को क्लियर करने में महत्वपूर्ण रोल अदा करेगी। देखिए आंखों के चारों तरफ, क्योंकि ये ऐसा पार्ट है जहाँ कोई बहुत ज़्यादा एक्टिविटी नहीं होती है, तो टॉक्सिन्स जमा हो जाते हैं, गंदगी जमा हो जाती है। तो ये आपके जो, आ, जितने भी टॉक्सिन्स हैं उन्हें निकालने का काम करेगी। आपके साइनस क्लियर हो जाएंगे, जिससे आंखों में एलर्जी और इस तरह की जो समस्याएं, आंखें लाल हो जाती हैं, वो आपको नहीं होगी। आठ दस बार कर लें इसे, अच्छे से दबाव देते हुए पूरा यहाँ नाक तक अपनी उंगलियों को लाना है। ये बहुत ही इफ़ेक्टिव अभ्यास है, करने में बहुत सरल दिख रहे हैं, लेकिन इनका रिजल्ट बहुत अच्छा है। आप अभी महसूस कर रहे होंगे कि आपकी आई मसल्स कितना रिलैक्स हो गई हैं। नाइस। और अब सबसे इम्पॉर्टेंट जो पार्ट है वो है टैपिंग। टैपिंग करने से ब्लड का सर्कुलेशन बढ़ता है। तो ये दो उंगलियों से आंखों के चारों तरफ आपको टैप करना है। बहुत अमेजिंग है। आंखें बंद कर लेते हैं और टैप करते रहें, गहरी गहरी सांसें लेते रहें।
ब्लड का फ्लो आपकी आंखों की तरफ होने लगेगा, ज़्यादा से ज़्यादा ऑक्सीजन पहुंचेगी। यहाँ पर जितनी भी नर्व्स हैं जो आपके ब्रेन तक जा रही हैं, उन सबको एक्टिवेट कर देगी ये टैपिंग। बहुत बढ़िया, आराम से अच्छा टाइम लगाएं इसमें और महसूस करें आंखों की तरफ बह रही एनर्जी को, हीलिंग को फील करें। नाइस। ये होने के बाद लास्ट में जहाँ से हमने शुरुआत की थी फिर से पामिंग करेंगे। हथेलियों को आपस में मला, अच्छे से जब गर्म हो जाए तो इस तरह से कप बनाकर अपनी आंखों पर रख देना। ये अभी तक जितनी भी हमने प्रैक्टिस की है उसके असर को कई गुना बढ़ा देने वाला है। ये जो गर्मी है आंखों की हीलिंग करेगी, ब्लड का जो सर्कुलेशन है उसे और तेज़ करेगी, ज़्यादा से ज़्यादा पोषण पहुंचेगा, सारी मसल्स एकदम रिलैक्स हो जाएंगी। बहुत अमेजिंग है, बहुत ही बढ़िया, कमाल के रिजल्ट्स हैं इसके। तो तीन बार इस तरह से हम पामिंग करेंगे और आप जान लेते हैं वो टिप्स जो आपकी आंखों को स्वस्थ रखने में आपकी मदद करेंगे। सबसे पहली चीज़, पानी खूब पीना है। देखिए, शरीर के बाकी अंगों को जैसे पानी की ज़रूरत होती है वैसे ही आंखों को भी होती है। तो अगर आप भरपूर मात्रा में पानी पीते हैं तो आपकी आंखें स्वस्थ रहती हैं। दूसरी चीज़, आंखों को मसलना नहीं है क्योंकि इससे आपकी आंखों की रोशनी पर बहुत गलत प्रभाव पड़ता है। और तीसरी चीज़, ट्वेंटी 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 का रूल फॉलो करें, यानी स्क्रीन पर काम करते समय या अगर आप कुछ पढ़ रहे हैं तो हर बीस मिनट में आपको एक छोटा सा ब्रेक लेना है और बीस सेकंड के लिए काफ़ी दूर देखना है, बीस फीट से ज़्यादा दूरी पर देखना है। चाहे तो आप खिड़की से बाहर देखें या छत की तरफ देखें, यानी बहुत दूर, जितना दूर आप देख सकते हैं उतना दूर आपको देखना है बीस सेकंड के लिए। और ये सब करने के साथ साथ जो लोग सुबह सुबह सूरज की तरफ देखकर त्राटक करते हैं, यानी सुबह जब जल्दी सूरज उगा ही होता है ना, उस वक्त कुछ देर तक लगातार सूरज की तरफ देखना बिना पलके झपकाए, ये करने से आपकी आई मसल्स बहुत स्ट्रांग बनती हैं, आंखों की ज्योति बढ़ती है। तो मेरे साथ ये आंखों की एक्सरसाइज करके आपको कैसा लगा मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और इसके अलावा कुछ और एक्सरसाइज मैंने शेयर की है इस वीडियो में जो अभी आपको स्क्रीन पर दिखाई दे रहा है, इसे ज़रूर देखें और इन प्रैक्टिस को अपने जीवन में शामिल करें। मैं हूं madhu choudhary और आप इस वक्त yog journey पर हैं। अपना ख्याल रखें। नमस्कार।